दिल्ली कालकाजी मंदिर में जागरण कारिक्रम के दौरान मंच तूटने से बड़ा हासा हो गया है इस हादसे में एक महिला की मौत हो गई है जबकि 17 लोग गंभी रूप से घायल हैं बताय जा रहा है कि हादसे के वक्त प्राख्यात सिंगर बीप्राख स्टेच पर थे और भीड उनसे करीब जाने के चकर में मंच पर चड़ने लगी थी ऐसे में मंच तूट गया दिल्ली के कालकाजी मंदिर के महंत परीसर में आयोजित जागरण कारिक्रम में बड़ा हासा हुआ यहां कारिक्रम के दौरान अचानक से मंच धस गया तस्पीरों में आप देख सकत किसकदर भीड देखी जा सकती है इस हासे में एक महिला की मौत हो गई है जबकि कई अन्य लोग घायल हो गए है वही सूशना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस ने मामले की चानबीन शू कर दी है हादिसे के वक्त पर मंच पर प्राख्यात सिंगर बी प्राग थे बताया जा रहा है कि भीड उनके नस्दीक जाने की कोशिश कर रही थी इसकी वज़ा से मंच पर दबाओ बढ़ गया था वही जानकरी के मुताबेक 26 सालों से कालकाजी मंदिर में माता जागरण का आयोजन किया जाता रहा है इसी क्रम में कल भी जागरण का आयोजन चल अनुमती भी नहीं ले रखी थी आयोजन को के मुताबिक VIP के परिवारों के बैठने के लिए मुखे मंच के पास एक उचा मंच बनाया गया था यह मंच लकड़ी और लोहे के फ्रेम से बनाया गया था क्योंकि इस मंच पर शमता से अधिक लो चड़ गए थे ऐसे में यह हा हासे की बाद पुलिस और आयोजकों ने सभी घायलों को एम्बूलेंस से एम्स ट्रॉमा सेंटर और सफदर जंग अस्पताल में भरती कराया वहीं सूचना मिलने पर फायर बिगेड ने भी मौके पर पहुँचकर राहत कारे में सहयोग किया और इसके साथ ही बताय जा रहा है कि इस हासे में कुल 17 लोग गंभी रूप से घायल है इनमें एक 45 साल की महिला ने मैक्स अस्पताल में लाज के दौरान दम तोड़ दिया वहीं पुलिस की मुताबिक इस महिला की अभी तक पहचान नहीं हो सकी है दिल्ली पुलिस ने इस मामले में आयोजकों के खिलाफ स इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर करते हुए भी प्राक ने कहा जो कुछ हुआ दुखद था ऐसा नहीं होना चाहिए था मुझे इस घटना पर बहुत दुख है दिल्ली से समवादाता शुबसीट की रिपोर्ट बहुती दुख हुआ और बहुती मयूस में बहुती दुखी हुआ बहुती दुख्य मन से मुझे इसा लग रहा है क्योंकि पहली बार मैंने ऐसा देखा है अपने सामने उता हुआ और अपनी जहां पर मैं गा रहा हूँ मा काल का मंदिर जी में आज जो भी हुआ बहुत दुख्की बात है और जिनको भी लगी जिनको भी चोटे आई हैं मैं उमीद करता हूँ कि वो सब ठीक हो और बहुत जल्दी ठीक हो जाएं